नमस्कार किसान भाइयों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं पंजीयन की तारीख, फसलों की पंजीयन की तारीख। मैंने पिछली वीडियो बनाया हुआ है गेहूं के पंजीयन की तारीख क्या है, अंतिम तारीख क्या है, वो वीडियो की लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप डायरेक्टली जा सकते हैं। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं चना, मसूर एवं सरसों का पंजीयन कब से होगा। तो किसान भाइयों, मैं आपको बता दूं, आप मेरी स्क्रीन पर देख रहे हैं चना, मसूर एवं सरसों का पंजीयन 20 फरवरी, यहाँ पर देख सकते हैं 20 फरवरी 2024 से इसकी शुरुआत हो जाएगी और लगातार जो है 10 मार्च, यहाँ पर देख सकते हैं 10 मार्च 2024 तक चलेगी। तो किसान भाइयों, आप अपनी जो है सारी तैयारी रख लीजिए, समग्र आईडी में खसरे को लिंक करवा दीजिए और खसरे में आधार को भी लिंक करवा दीजिए जल्द से जल्द, ताकि आप पंजीयन समय पे करवा सकें। और मैं आपको बता दूं किसान भाइयों, एक बार फिर मैं दोहरा देता हूं, 20 फरवरी 2024 से चना, मसूर, सरसों का पंजीयन शुरुआत हो जाएगी और लगातार जो है 10 मार्च 2024 तक चलेगी। तो किसान भाई जल्द से जल्द जो है अपनी तैयारी करें। और किसान भाइयों, मैं आपको बता दूं, चने की जो उपज के उपज के लिए जो पंजीयन होंगे वो समस्त जिलों में होंगे मध्य प्रदेश के, और मसूर के लिए सैंतीस जिलों में जो है पंजीयन होंगे। और वहीं सरसों के उपार्जन के लिए पंजीयन प्रदेश के 40 जिलों में होंगे। इस बात का भी आपको ध्यान में रखना होगा। और मैं आपको बता दूं किसान भाइयों, आपको आप अपने नज़दीकी किसी भी सोसाइटी संस्था संस्था से जो है पंजीयन करा सकते हैं गेहूं, चना, मसूर, सरसों का। वहां पर आपको निःशुल्क व्यवस्था रहेगी, एक भी रुपये आपको नहीं देना होगा। और मेरा विनम्र निवेदन रहता है आपसे कि आप अपने नज़दीकी सोसाइटी में ही जाकर जो है चना, मसूर, सरसों का पंजीयन करा सकते हैं। और अगर आप किसी प्राइवेट सेक्टर जैसे ऑनलाइन सीएससी सेंटर पे जाते हैं तो वहाँ पर आपसे पचास रुपये का शुल्क लिया जा सकता है, कहीं कहीं पर सौ रुपये भी लिया जाता है, लेकिन मध्य प्रदेश सरकार ने यहाँ पर पचास रुपये का शुल्क निर्धारित किया है। अगर कोई भी सेंटर, ऑनलाइन सेंटर या सीएससी सेंटर पचास रुपये से अधिक मांगता है तो आप एक सौ इक्यासी आप एक सौ इक्यासी पर कॉल कर सकते हैं। इस बात का आपको ध्यान में रखना होगा। और जिससे उसकी शिकायत होने पर उसका सर्विस सेंटर सील हो सकता है और उसे सस्पेंड किया जा सकता है। तो इस बात का आपको ध्यान में रखना है। और आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट ले जाने हैं मैं आपको बता देता हूँ। पहला जो है अपना आधार कार्ड यहाँ पर ले जाना है, आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी लगेगी, बही ज़मीन की बही की फ़ोटोकॉपी लगेगी, समग्र आईडी की फ़ोटोकॉपी लगेगी और बैंक पासबुक की फ़ोटोकॉपी लगेगी और एक मोबाइल नंबर, एक मोबाइल नंबर भी लगेगा। और जिन किसानों ने अगर बटाई या कोलीनामा से रखी है तो बटाई या कोलीनामा का प्रमाण पत्र भी लगेगा। तो किसान भाइयों, आप अपनी तैयारी कर लीजिए। फिर मैं एक बार दोहरा देता हूँ, चना, मसूर एवं सरसों का पंजीयन जो है 20 फरवरी 24 से शुरुआत हो जाएगी और लगातार 10 मार्च 2024 तक चलेगा। तो किसान भाइयों, अगर हमारे चैनल के लिए कोई सुझाव है तो वो ज़रूर दें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और वीडियो अच्छा नहीं लगे तो डिसलाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।